हेलो यार गाइस, welcome back. आप सभी का स्वागत है एक और ब्रांड न्यू वीडियो में। जैसे कि आपको टाइटल और थंबनेल से पता चले गया होगा, आज हम बनाने वाले एक iron farm जो कि बहुत ही ज़्यादा सिंपल होने वाला और उसके साथ साथ ये iron farm दिन में भी काम करेगा और रात को भी काम करेगा। इसका मतलब ये है कि इस iron farm की मदद से हमें बहुत सारे iron मिलने वाले हैं और ये बहुत ही ज़्यादा easy है। तो फिर चलो ज़्यादा टाइम वेस्ट करते हुए हम अपना वीडियो स्टार्ट करते हैं। और कैसे ये है वो सारे आइटम्स जो हमें ये फार्म बनाने के लिए चाहिए होगा। अगर तुम चाहो तो इसका स्क्रीनशॉट भी ले सकते हो या फिर वीडियो को पॉज करके अच्छे से देख सकते हो। और ये फार्म बनाने के लिए सबसे पहले हमें अपने building ब्लॉक से नाइन बाई नाइन का एक स्क्वायर एरिया बना लेना है और हमें एक नाइन बाई नाइन का स्क्वायर मिल जाने के बाद उसके किसी भी साइड में आ जाना है और फिर ऐसे दो ब्लॉक्स छोड़ के ऐसे तीसरे ब्लॉक्स पर हमें चार ब्लॉक्स प्लेस करना है, एक दो तीन चार। और फिर ऐसे चार ब्लॉक्स प्लेस करने के बाद हमें इस साइड में एक दो तीन चार पाँच छः सात, सात ब्लॉक्स प्लेस करने हैं। और फिर सात ब्लॉक्स प्लेस करने के बाद उसके सामने ऐसे इधर एक ब्लॉक अंदर तक हमें चार ब्लॉक्स प्लेस कर देने हैं, जो कि दिखने में बिल्कुल ऐसा लगेगा। और नाइन बाई नाइन के स्क्वायर के साइड में एक और स्क्वायर बनाने के बाद हमें इन्हें एक और ब्लॉक के हाइट तक ले जाना है। और फिर इन दोनों को दो ब्लॉक्स के हाइट तक ले जाने के बाद हमें ये जो ये छोटा स्क्वायर है इसे हमें एक और ब्लॉक के हाइट तक ले जाना है। तुम्हें ध्यान रखना है कि तुम्हें बस इस स्क्वायर को ही बढ़ाना है, उसके अलावा जो ये बड़ा वाला स्क्वायर है हमें इसे दो ब्लॉक्स के हाइट तक ही रखना है। और फिर छोटे वाला स्क्वायर को तीन ब्लॉक्स का हाइट तक करने के बाद हमें इसके मिडिल में आ जाना है और फिर इधर दो ब्लॉक्स छोड़ने हैं और इधर तीन ब्लॉक्स छोड़ने हैं। उसके बाद हमें ऐसे building ब्लॉक्स प्लेस कर देना है। बट हमें जो ये मिडिल है इस मिडिल में हमें building ब्लॉक प्लेस नहीं करना है, because इधर हमारा ज़ॉम्बी रहेगा और इधर से वो ज़ॉम्बी विलेजर्स को देखेगा तो विलेजर्स डर जाएंगे और iron गोलम स्पॉन होंगे। इसलिए जो ये मिडिल का ब्लॉक है इस पे हमें कुछ भी नहीं प्लेस करना। और ये हो जाने के बाद फिर हमें इसके नीचे भी ब्लॉक्स प्लेस कर देना है। और ब्लॉक प्लेस करने के बाद हमें प्लेस कर देना है एक बोट। और बोट प्लेस करने के बाद हमने जो मिडिल का ब्लॉक खाली रखा था उसके अंदर ऐसे बोट को घुसा देना है और फिर उस बोट से निकल जाओ। और फिर बोट से निकलने के बाद हमें इसके दूसरे साइड में आ जाना है और तुम्हें इधर तीन बेड प्लेस करने हैं ताकि जो हमारा विलेजर्स है वो इधर इजीली सो सके। और इधर एक टॉर्च प्लेस करना बिल्कुल भी मत भूलना, नहीं तो इधर ज़ॉम्बी वगैरह स्पॉन हो जाएगा और विलेजर को मार देगा। और बेड प्लेस हो जाने के बाद तुम इधर विलेजर्स लाने हैं, तुम रेल के मदद से विलेजर्स को इधर से इजीली ला सकते हो। और फिर विलेजर्स को इधर लाने के बाद तुम्हें इधर ऐसे स्लैब्स प्लेस कर देने हैं विलेजर के रूम के ऊपर, ताकि कोई मॉब वगैरह विलेजर्स के पास ना जा पाए। और फिर हमने जितने सारे ब्लॉक्स प्लेस किए थे उन सारे ब्लॉक्स के ऊपर हम प्लेस कर देंगे स्लैब्स। हमें एक भी ब्लॉक बाकी नहीं रखना, नहीं तो उधर iron गोलम स्पॉन हो जाएगा। सो इसलिए हमें सारे ब्लॉक्स के ऊपर स्लैब्स प्लेस कर देना है। बस इधर तुम दो चार ब्लॉक्स छोड़ सकते हो क्योंकि हमें इधर एक ज़ॉम्बी लाना पड़ेगा। और फिर सारे ब्लॉक्स के ऊपर स्लैब्स प्लेस हो जाने के बाद तुम्हें इसे आ जाना है मिडिल के एरिया में। फिर किसी भी कॉर्नर पे ऐसे दो ब्लॉक्स प्लेस कर दो और फिर उसके साइड में ऐसे हमें प्लेस कर देना है फेंस गेट। और फेंस गेट प्लेस करने के बाद हमें इन्हें ओपन कर देना है, इन ब्लॉक्स को तोड़ दो। और फिर उन ब्लॉक्स को तोड़ने के बाद हमें इस के चारों कॉर्नर्स पे वाटर प्लेस कर देना है। और चारों कॉर्नर्स पे वाटर प्लेस करने के बाद जिन ब्लॉक्स के ऊपर हमने फेंस प्लेस किया था उधर आ जाना है और ये जो चार ब्लॉक्स पे वाटर नहीं आ रहा उनको हमें 21 ब्लॉक्स तक माइन कर लेना है। और 21 ब्लॉक्स नीचे तक माइन करने के बाद तुम्हें किसी भी साइड में कुछ ब्लॉक्स तोड़ देने हैं। और फिर किसी भी साइड में ब्लॉक्स तोड़ने के बाद तुम्हें एक टॉर्च प्लेस कर देना है ताकि इधर कोई मॉब वगैरह स्पॉन ना हो सके। और फिर हमें ये जो फोर ब्लॉक्स है उसके एकदम साइड में ऐसे चेस्ट प्लेस कर देना है एक। और फिर हमें देखने के लिए मिलेगा कि हमने जो फोर ब्लॉक्स माइन किया था उनके एकदम ऊपर हमें प्लेस कर देने हैं ऐसे हॉपर्स, ताकि इधर जैसे ही आयरन गोलम मरे वैसे ही हमारे आयरन्स जो है वो हॉपर से एकदम इस चेस्ट में चले जाएंगे। और हमारे हॉपर्स अच्छे से प्लेस हो जाने के बाद हमें वापस इस साइड में आ जाना है और फिर ऐसे हॉपर से दो ब्लॉक्स ऊपर हमें प्लेस करने हैं साइंस इस वाले वॉल में। फिर उसके सामने हमें फिर से साइंस प्लेस कर देने हैं और फिर चार साइंस प्लेस हो जाने के बाद हमें इस कॉर्नर पे प्लेस कर देना है लावा। और लावा प्लेस हो जाने के बाद हमें ऐसे चार ग्लास भी प्लेस कर देना इधर, ताकि कोई आयरन गोलम जो है वो इधर से हमारे तरफ ना आ पाए। और बस हमारा काम इधर लगभग हो ही चुका है। अब हमें बाहर जाना है और बाहर जाने के लिए एक छोटा सा ऐसे टनल बना दो ताकि जो तुम फार्म के एरिया है उससे दूर जा सको। और फिर ऐसे लैडर प्लेस करो और ऊपर के ब्लॉक्स तोड़ते जाओ ताकि तुम इधर से बाहर जा सको। और लैडर हम इसलिए प्लेस कर रहे हैं ताकि हम इधर वापस आ सके इस चेस्ट से हमारा आयरन कलेक्ट करने। और इस लेडर के पास भी एक टॉर्च प्लेस कर दो और फिर माइन करते जाओ और लेडर्स प्लेस करते जाओ। और फिर लेडर प्लेस हो जाने के बाद ऐसे बाहर आ जाओ। एक लेडर तुम्हें नहीं प्लेस करना और इधर प्लेस कर दो ट्रैप डोर ताकि तुम इजीली इधर से नीचे जा सको और लूट ले सको। और अब हमारा कलेक्शन सिस्टम कंप्लीट हो जाने के बाद हमें इस फार्म के साइड में स्लैब्स प्लेस करने हैं ताकि कोई भी आयरन गोलम फार्म के साइड में स्पॉन ना हो सके। और हमें स्लैब प्लेस करना है कुछ इस तरीके से। सबसे पहले हमें इस कॉर्नर पे दो स्लैब्स प्लेस करने हैं और फिर इस वाले स्लैब को लेकर हमें ट्वेंटी स्लैब्स टोटल प्लेस करना है एकदम स्ट्रेट। और फिर ऐसे ट्वेंटी स्लैब्स प्लेस हो जाने के बाद तुम्हें आ जाना है इसके दूसरे साइड में और हमें इस साइड में प्लेस करना है एट स्लैब्स। और एट स्लैब्स प्लेस हो जाने के बाद इस स्लैब को लेकर हमें ट्वेंटी स्लैब्स प्लेस करने हैं टोटल, जिसके बाद हमारा फार्म कुछ ऐसा दिखेगा। और फिर हमें जो ये पूरा एरिया है ऐसे स्लैब से कनेक्ट कर देना है, जिससे हमें एकदम बड़ा सा स्क्वायर मिल जाएगा। और इस पूरे एरिया को अब हमें स्लैब से कवर कर देना है। और गाइस जैसे कि देख सकते हो हमने पूरा जो एरिया है इसे स्लैब से कवर कर दिया है और हमारा फार्म अभी लगभग कंप्लीट है। बस हमें इधर इस बोट में लाके एक ज़ॉम्बी बिठा देना है और हमारा काम कंप्लीट हो जाएगा। सो ज़ॉम्बी को लाने के लिए तुम ऐसे स्लैब्स प्लेस कर सकते हो ताकि इधर से ज़ॉम्बी जो है वो जंप करके आ जाए और फिर हमें इधर ज़ॉम्बी को गिरा देना है। और अगर तुम सर्वाइवल मोड में हो गए तो, तो ऐसे दे सकते हो इधर ज़ॉम्बी आ जाएगा। इन स्लैब्स के मदद से चढ़ के ज़ॉम्बी इजीली आ सकता है तुम्हारे पास। और फिर जैसे ही ज़ॉम्बी आ जाए उसे हिट करके इधर बिठा दो और जैसे ही तुम्हारा ज़ॉम्बी इधर आ जाए तुम्हें जो स्लैब्स है उन्हें तोड़ देना है ऐसे ताकि और कोई ज़ॉम्बी वगैरह ना आ सके ऊपर। और फिर इस ज़ॉम्बी को ऐसे पूरा बंद कर देना है स्लैब्स के मदद से। और तुम्हें देखने के लिए मिलेगा कि iron गोलम स्पॉन होना चालू हो चुका है, जैसे कि देख सकते हो। और गाइस जैसे कि देख सकते हो हमारा फार्म ये बहुत ही बढ़िया तरीके से काम कर रहा है। iron गोलम आ रहा है और मर रहा है बहुत ही ईजिली। और अगर ये वीडियो अच्छा लगा है तो don't forget to hit the like button, और इस वीडियो से तुम्हें थोड़ी सी भी हेल्प मिली है तो प्लीज़ सब्सक्राइब करना बिल्कुल नहीं भूलना। और अगर तुम्हें ऐसे ही अच्छे अच्छे फार्म्स के tutorial देखने हैं तो तुम अपना लेफ्ट साइड वाला प्लेलिस्ट चेक कर सकते हो। और अगर तुम्हें गार्डन फार्म का tutorial चाहिए तो राइट साइड वाला वीडियो चेक कर सकते हो। सो थिंक चलो गाइस that's it, आज के लिए इतना ही था। हम मिलेंगे दूसरे वीडियो में, तब तक के लिए सावधान रहे, सतर्क रहे एंड बाय बाय।